वैलो गैस कैसे है आप लोग, स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस की Vivo Y27 फॉन में आप लोग नेविगेशन बार को कैसे चेंज कर सकते हो अगर आपके पास एक Vivo Y27 फोन है और इस फोन में जो है आप लोगों को navigation बार को change करना है इस तो navigation बार किया होता है देख सकते हैं आपर जो नीचे buttons दिये गए है एक बार इसको दिया गए है इस तो इस बार को ही बोलते हैं गए navigation बार तो अगर आप लोगों को इस navigation बार को change करना है अभी आप लोग देख सकते हैं मेरे फोन में कुछ इस तरिके का navigation बार है अगर आप लोगों को इसको जो जो चेंज करना है तो कैसे आप लोग चेंज कर सकते हो तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाईस आप ले जो है अपने फॉन के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रोल डाउन कर लेना है नीचे आप लोगों को एक option देखने को मिलेगाई system का देख सकते हैं लास्ट में है यह option तो इस system के option पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं जो पहला वाला option है गया system navigation का तो इस system navigation के option पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करते ही यहाँ पर आप लोगों को दो navigation बार देखने को मिल जाएंगे एक है three button navigation जो आमारे phone में पहले से ही है और एक है gesture navigation अगर आप लोग gesture navigation पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो यह navigation बार है वो change हो जाएगा भी आप लोगों कुछ इस तरीके से use करना परेगा इस navigation ब पाओगे तो यहाँ पर से आप लोग जो भी navigation बार को use करना चाते उसको यहाँ पर से change कर लिजिए तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Vivo Y27 phone में आप लोग navigation बार को change कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों को यह वीडियो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ल लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई